राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Santoshi Mata ke vrat mein kya khayen क्या नहीं खाएं, शाम को खाने में क्या खाएं, नमक खा सकते हैं कि नहीं, कौन सा ऑयल का इस्तेमाल करें। आज हम इसी टॉपिक पर वीडियो लेकर के आए हैं। इससे पहले भी मेरे चैनल पर एक वीडियो अपलोड है, उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है और बहुत सारे लोगों का कमेंट भी आया है। तो आज के इस वीडियो में खाने से लेकर के संपूर्ण जानकारी दूंगी, तो वीडियो को शुरू करूं इससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, Santoshi Mata ke vrat में एक बात का विशेष ध्यान देना है कि इसमें लहसुन, प्याज, टमाटर, खटाई का इस्तेमाल भूल कर भी ना करें और ना ही कोई खट्टा फल खाएं। तो देखिए, खट्टे चीज़ों में से जैसे आम, सेब, अंगूर, मौसमी, टमाटर, नींबू, किशमिश, आमचूर पाउडर और खटाई, जो भी खट्टी चीज़ें हैं उसका प्रयोग ना करें। और जिस दिन आप अपना व्रत शुरू करें उस दिन से ही ये संकल्प लेकर ही आप व्रत को शुरू करें। आप कितने दिन व्रत करना चाहते हैं, ग्यारह, इक्कीस, सोलह, इक्यावन, एक सौ एक या इससे भी ज़्यादा, तो उस हिसाब से आप व्रत कर सकते हैं। अब बात करें ऑयल की, आप कौन सा ऑयल व्रत में खा सकते हैं। तो इस व्रत में आप सरसों का तेल, घी, रिफाइंड ऑयल, आप कोई सा भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि नमक खा सकते हैं कि नहीं, तो आप नमक भी इस व्रत में खा सकते हैं। बहुत से लोग नमक खाते हैं और बहुत से लोग नमक नहीं खाते हैं। अगर आप नमक खाना चाहते हैं तो नमक खा सकते हैं। और नमक कौन सा खाएं, तो नमक में आप व्रत वाला नमक भी खा सकते हैं और ये वाला नमक भी खा सकते हैं जो हम डेली इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि सब्जी में कौन सी सब्जी खा सकते हैं। तो सब्जी में आप घिया, कच्चा केला, पपीता, आलू की सब्जी आप खा सकते हैं। सब्जी में आप सब कुछ खा सकते हैं, बस टमाटर छोड़ करके। इस व्रत में खट्टी चीज़ें ना खाएं और आप भोजन में शाम को क्या खाएं? आप मीठा भी भोजन कर सकते हैं। अगर मीठा भोजन करना चाहते हैं तो खीर पूरी, हलवा पूरी या पराठा, दूध रोटी, चूड़ा दूध, दूध वाला दलिया। अगर आप नमक वाला खाना चाहते हैं तो कच्चे केले का चिप्स, आलू की सब्जी, पूरी, पराठा, रोटी कुछ भी खा सकते हैं। घिया की सब्जी, पूड़ी, रोटी खा सकते हैं। आलू की पकौड़ी भी खा सकते हैं। मसाले में घर का मसाला इस्तेमाल करें, जैसे कि जीरा, धनिया, मिर्च का। आप घर का मसाला प्रयोग कर सकते हैं खाने में। आप आटे से बनी हुई कोई भी चीज़ खा सकते हैं, बस लहसुन, प्याज, टमाटर, खटाई का प्रयोग आप खाने में ना करें। आप सुबह में पूजा के बाद चाय, मूंगफली का दाना भून करके खा सकते हैं, मखाना भून करके खा सकते हैं, दूध वाला दलिया, मखाने की खीर, पपीता का हलवा, घिया का हलवा, पका पपीता खा सकते हैं, फल खा सकते हैं। इतना ध्यान रहे कि फल खट्टा न हो। तो ये थी Santoshi Mata ke vrat में क्या खाएं क्या नहीं खाएं। तो आशा है कि आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में जय संतोषी माँ लिखना न भूलिएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।